प्रेंड हम अपना नेबरोड एक्स्प्लोर कर रहे हैं और आज हम अपना मेल बॉक्स देखने के लिए आए हैं सबसे इंपोर्टन चीज मैं आपको यह बताना चाहता हूं अगर हम नया घर लेते हैं तो कैनेडा पोस्ट को मैंने लेटर लिखा था कि मैंने घर चेंज किया ह मेरे को नई चाबी दे दिया है और लॉक भी चेंज कर दिया है इन और टो मेंटेन दसेक्यूरिटी तो यह फैसिलिटी फ्री ओफ कॉस्ट है नियू होम बायर्स के लिए चलिए दभी देखते हैं कि हमारे नए मेल बॉक्स में क्या है तो देखे फ्रेंट जोगेश ने प्रूटल इन हार्श विंटर टाइम्स कि बात में आपको थोड़ा बताना भूल गया कि चाबी जो मिलती है हमारे को यह हमारे को शॉपर्स रगमार्ट और कैनेड़ा पोस से पिक करनी होती है बट मैंने उससे जो कैनेड़ा पोस्ट की लेडी ती उससे रिक्वेस करी कि म और यह देखिए यह हमारे घर से करीब मैंने जैसा बताया आपको नौट इवन हाफ मिनिट की वाक पर पीछे जाकर यह रास्ता लेक की तरफ जा रहा है लेट सी वाट इस देर हमारे को बालूम नी था जब हम लोगों ने घर लिया था क्योंकि बहुत जल्दबादी में हम हमारे गर से अलमस्ट सौ दूसों मेटर के अंदर यह चोटा सा पॉंड नहीं है तो फ्रेंड देखिए इस पेवड पाथ से वाक करते हुए हम इदर आए हैं और यह सामने आपको चोटा सा पॉंड नजर आ रहा है ट इस नौट अले लेक अक्चली इस पॉंड और यह वाल यह आपको एक शीज और बताना चाहती हूं यह देखिये यह सिटी हमारे घर के आगे खुद ट्री लगा कर गई है इस मैंड़ारी बाय दिटी तो ब्लांट ए ट्री इं फ्रंट आफ यार पिर हाउस पहले भी यहां पर एक ट्री था बट यह तिंग विकॉस अब इस प्री इनको निकालना पड़ा कुछ डिके रहा होगा या कुछ प्रॉब्लम रही हो कि उस ट्री में तो हमारे पॉसेशन लेने के बाद इन्होंने यहां पर आकर एक ट्री प्लांट किया है और साथ में एक बैग भी लगाया है और दिस इस दो वाटरिंग बैग जिसमें आप पानी डाल कर रख सकते हैं और जब दूप जब सौरी वाटर चाहिए ट्री को तो आप उस बाग के थूँ इस ट्री में पानी डाल सकते हैं और नीचे यह और गानिक मेनियूर भी वह छोड़ कर गए हैं पॉर द नरिश्मेंट of the tree thank you और देखिये friends यह tree plant करने के बाद यह हमारे डॉर नॉब पर यह एक पैंफलेट लटका कर चले गए हैं कि how you have to take care of this tree देखिये इसमें लिखा है a new tree was recently planted on town property adjacent to your property please help us by following these simple steps to ensure the tree remains healthy for years to come quite interesting thank you